हेलो मेरे गार्डनर दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं कुछ दस ऐसे पौधों से आपको मिलवाने वाला हूँ जो पूरे बारह महीने तक फूलों से लदे रहते हैं, बिना थके नॉन स्टॉप फूल देते रहते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपको पूरी देखनी चाहिए। अगर आपको पूरा साल भर दोस्तों अपने गार्डन को फूलों से भर के रखना है तो आपको ये वीडियो पूरी देखनी पड़ेगी और इसमें जो पौधे बताए गए हैं वो आपको लगाने पड़ेंगे, तो आपका गार्डन भी पूरा फूलों से भर जाएगा। पहले नंबर का हमारा जो फूल है वो है दोस्तों नौ बजिया, दस बजिया या फिर नाइन ओ क्लॉक या टेन ओ क्लॉक या पोर्चुलाका। दोस्तों, बहुत से नामों से जाने जाने वाला ये पौधा बेहद ही खूबसूरत फूल देता है। इससे लो केयरिंग प्लांट और कोई भी नहीं हो सकता। दोस्तों, इसे आप अभी किसी भी नर्सरी से 10 से 15 रुपए का इजीली आपको ये देखने को मिल जाएगा। और ये पौधा दोस्तों बहुत ही लो केयर का पौधा होता है। इसमें पानी आप ना भी डाले तीन चार दिन तक तपती गर्मियों में, तब भी इस पौधे का बाल विवाह का भी नहीं होगा। तो दोस्तों, इस पौधे की कटिंग बहुत ही ईजिली लग जाती है। गलती से मिट्टी पे गिर भी गई तो समझ जाइए इसकी कटिंग लग जाएगी। तो ये पौधा तो आपको ज़रूर ही लगाना चाहिए। दोस्तों, दूसरे नंबर का हमारा सबका प्यारा हिबिस्कस। दोस्तों, ऐसी कोई भी नर्सरी या फिर ऐसी कोई भी गार्डनर दोस्त नहीं होगा जिसको हिबिस्कस या गुड़हल के पौधे के बारे में नॉलेज नहीं होगी या पता नहीं होगा। तो दोस्तों, ये तो इसमें इतने सारे colour combination and pattern combination आते हैं कि दोस्तों अगर आप सिर्फ हिबिस्कस ही अपने गार्डन में लगाते हैं तो आपका गार्डन सिर्फ हिबिस्कस से ही पूरा का पूरा भर जाएगा। दोस्तों, इतने ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल इसके कलर के फ्लावर्स आते हैं जो आपको वीडियो में दिख भी रहे हैं। दोस्तों, इस पौधे को तो आप नए नए कलर आके ज़रूर ऐड करिए, क्योंकि दोस्तों पूरा साल भर सर्दियों में भी ये पौधा हमेशा फूल देता रहता है, गर्मियों में तो फूलों से लदा ही रहता है। कटिंग से बहुत ही ईजिली चल जाता है, पानी मिट्टी दोनों में इसकी कटिंग चल जाती है। तीसरे नंबर का बहुत ही हार्डी और दोस्तों लो केयर प्लांट हमारा है मैक्सिकन पिटूनिया। तो दोस्तों आप मैक्सिकन पिटूनिया को भी ज़रूर लगाइएगा, छोटी से छोटी टिप की कटिंग से चलने वाला पौधा है। दोस्तों कभी ना ख़त्म होने वाले फूल अगर आपको चाहिए तो आप मैक्सिकन पिटूनिया को ज़रूर लगाइए। दोस्तों सर्दियों में अगर आपके गार्डन में अच्छे से धूप आती रहती है तो ये पौधा आप सर्दियों में भी आपके गार्डन में फूलों से भरा रहेगा। दोस्तों ये इतना ज़्यादा फैलने वाला पौधा है कि अगर आप के गार्डन में ये एक बार आ गया तो अगर आप चाहेंगे भी तो, तो भी दोस्तों इस पौधे को अपने गार्डन से ख़त्म नहीं कर सकेंगे, जड़ से भी उखाड़ देंगे फिर भी ये दोस्तों कहीं ना कहीं से निकल के आएगा। तो इस पौधे को तो ज़रूर ही लगाना चाहिए। दोस्तों अगला पौधा सबका प्यारा विंका है या सदाबहार है। तो दोस्तों ये पौधा तो बहुत ही ज़्यादा फेमस है और अब इसकी नर्सरियों पे दोस्तों बहुत ज़्यादा कलर कॉम्बिनेशन हमें देखने को मिलता है। इसमें जो कलर है बहुत ज़्यादा आने लगे हैं, तो आप इसे ज़रूर लगाइए। दोस्तों पूरे साल भर इस पे फूल लदे रहते हैं, नॉन स्टॉप बिना थके ये पौधा फूल देता रहता है। इसमें भी बहुत सारे कलर हमें देखने को मिल गए हैं, डबल कलर में भी हमें ये पौधा देखने को मिल गया है। तो दोस्तों ये पौधा तो आपको लेना बनता ही है।
कटिंग से बहुत ही ईजीली दोस्तों इसकी बिल्कुल छोटी सी कटिंग आप मिट्टी में लगा देंगे तो बहुत ही आसानी से इसका एक नया पौधा तैयार हो जाएगा। और इसका देसी वाले तो ऐसे हैं, आप एक बार लगा देंगे तो आपके गार्डन में हमेशा के लिए वो उगता ही चला जाएगा। दोस्तों अगला पौधा है हमारा पर्सलेन का पौधा। पर्सलेन का पौधा भी same to same nine o'clock या नौ बजिया की तरह है, क्योंकि दोस्तों इस पर बहुत ज़्यादा हैविंग ब्लूमिंग होती है बिना किसी केयर की। आपने बस क्या करना है, इस पौधे को लगा देना है और बस गमले में छोड़ देना है। बस आपने इसमें रेगुलर पानी देता रहना है। जब इसका सीज़न आता है, यानी दोस्तों ये अप्रैल मार्च में बहुत ज़्यादा ब्लूमिंग करता है, तो इस पर इतनी ज़्यादा दोस्तों फ्लावरिंग होती है, इतनी ज़्यादा फ्लावरिंग आपको देखने को मिलेगी कि आप खुद ही कहेंगे कि कितना बढ़िया पौधा मैंने लगाया है अपने गार्डन में। ये नर्सरियों पे आपको सिर्फ 10 से 15 रुपए का ईज़िली मिल जाएगा बहुत सारे पौधे। दोस्तों अगला है हमारा पौधा लेंटाना का पौधा। दोस्तों ये पौधे के बारे में मेरे को बहुत कुछ आपको लोगों को बताना है। दोस्तों ये बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही रंग बिरंगे फूलों वाला एक झाड़ी नुमा पौधा है। दोस्तों ये अगर आप गांव के एरिया से बिलोंग करते हैं तो ये आपके गांव के बगल में, आपके खेत वेत के बगल में दोस्तों ईजीली ग्रो हो जाता होगा ये पौधा। तो इस पौधे को आपने ज़रूर लगाना है, क्योंकि दोस्तों ये बहुत ही इजीली एक जंगली पौधा भी मान सकते हैं आप। इसमें कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छे अच्छे आते हैं। और दोस्तों ये जो पौधा होता है, एक ही पौधे पर आपको तीन से चार कलर के फूल देखने को मिलेंगे, तो इससे बेस्ट और क्या हो सकता है। इस पौधे को दोस्तों आपने सिर्फ एक बार लगा देना है और सिर्फ पानी देते रहना है, ये पौधा अच्छे से चलता रहेगा, फूलों से भी भरा रहेगा, अपनी पत्तियों से भी महकाता रहेगा। दोस्तों तितली और बाकी सब कीट पतंगों को इसकी खुशबू बहुत अच्छी लगती है, तो आपके गार्डन को तितली से भी भर देगा ये पौधा। अगला पौधा हमारा कनेर या ओलिएंडर का पौधा है। तो दोस्तों ये पौधा तो आपको बहुत ही इजीली मिल जाएगा कहीं पर भी। इसकी नए नए कलरों की कटिंग आपको आ, जब भी आप बीच रोड पर जा रहे होंगे तो आपको ज़रूर इसके नए नए कलर देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि दोस्तों ये रोडों के डिवाइडरों पर बहुत ही ईजीली ये पौधा लगा मिल जाता है। आप इसकी छोटी सी कटिंग ला के दोस्तों अपने गार्डन में ऐड करेंगे, लगाएंगे पानी में या फिर मिट्टी में, तो बहुत ही ईजीली ये पौधा लग जाता है। दोस्तों बेहद ही हार्डी प्लांट होता है, पूरे साल फूलों से भरा रहने वाला पौधा होता है ये। तो इसे भी आपने अपने गार्डन में ऐड ज़रूर करना है दोस्तों। इस पे भी तितली और मधुमक्खियाँ काफ़ी आती हैं, तो ये भी एक अच्छा सा पॉलिनेटर पौधा भी आपके गार्डन में बन सकता है। दोस्तों अगला पौधा हमारा इस लिस्ट का पेंटास का पौधा है। पेंटास भी आपको अपने गार्डन में ज़रूर लगाना चाहिए। कटिंग से बेहद ईजी से लगने वाला ये पौधा है दोस्तों। नर्सरी पे इसका प्राइस तीस से चालीस रुपये में आपको ईजीली मिल जाएगा।
ये पौधा भी पॉलिनेटरों को बहुत ही ज़्यादा आकर्षित करता है, तो इस पौधे को भी लेना तो बनता है। दोस्तों लो केयरिंग पौधा है, अगर आप इसमें छः महीने या तीन महीने में एक बार एक भी लिक्विड फर्टिलाइज़र अगर आप इसमें डाल देते हैं तो दोस्तों ये आपको फूल इतने देगा कि आप दोस्तों तोड़ते तोड़ते थक जाओगे। और ये पौधा दोस्तों इतने कलरों में आता है, आपको नर्सरी में इसको बेहद ही बहुत सारे कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। अगला पौधा दोस्तों मेरा सबसे ज़्यादा फेवरेट है, जो है बोगनविलिया। दोस्तों इस पौधे के बारे में किसको नहीं पता होगा, बेहद ही फेमस और बेहद ही खूबसूरत पौधा होता है। ये दोस्तों वॉल कवर के रूप में भी यूज़ किया जाता है। दोस्तों ये एक लता होती है और झाड़ीनुमा लता। दोस्तों आप अपनी वॉल पर अगर रंग बिरंगी कलर बिछाना चाहते हैं तो इस पौधे को तो ज़रूर ही लगाइए, क्योंकि दोस्तों ये पौधा पूरी वॉल को कवर करने के बाद इतने ब्यूटीफुल दोस्तों इस पे कलर आते हैं, इतने अच्छे इस पे फूल आते हैं कि सारे लोग आपके घर को देखते ही बनेंगे। देखिए मैं आपको एक पिक आपको यहाँ पर अभी दिखाता हूँ। अगर इस तरीके से आप मिक्स मैच करके दोस्तों अपने बोगनविलिया को लगाते हैं तो देखिए इसके फूल देखने में कितने ही अच्छे लगते हैं। आपके घर को भी ये दोस्तों बहुत ही खूबसूरत बनाने वाला है, इजी टू केयर प्लांट है, तो इसे तो ज़रूर ही लगाइएगा। हमारे इस लिस्ट का आखिरी पौधा है दोस्तों कॉस्मोस का पौधा। कॉस्मोस बेहद ही इजी टू ग्रो और ना ख़त्म होने वाला पौधा है। तो दोस्तों इस पौधे को भी लगाना तो बनता ही है अपने गार्डन में, क्योंकि आपने एक बार इसे ऐड कर लिया तो आप इसे कटिंग से या फिर और भी बीजों से बहुत ही इजीली अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। इसका पौधा दस बीस रुपए का इजीली आपको अपनी आसपास की नर्सरियों पे मिल जाएगा। ये बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग देने वाला पौधा है, आपके गार्डनों को दोस्तों बहुत ही ज़्यादा ही कलरफुल बनाने वाला पौधा है। हर महीने इसके सीड्स आप डाल सकते हैं, क्योंकि ये दोस्तों हर महीने आ, इसकी सीडलिंग होती है, कोई सा भी ऐसा महीना नहीं है जब आप इसके सीड ना लगा सकें। तो दोस्तों यही हमारी आज की वीडियो थी, ज़रूर आपको पसंद आई होगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Bye bye.